नमस्कार दोस्तों, कर्नाटक के मैंगलोर में एक युवा लड़का और लड़की का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है, जिसमें एक रेप्यूटेड कॉलेज के दोनों स्टूडेंट्स एक प्राइवेट अपार्टमेंट में लिप लॉक कर रहे हैं। दोनों स्टूडेंट्स कॉलेज यूनिफॉर्म में वीडियो में किस करते नजर आ रहा है, जबकि उनके दोस्त उन्हें चीयर कर रहे हैं। पुलिस ने उनमें से एक को अरेस्ट किया है और बताया है कि उधर लिप लॉक कंपटीशन चल रहा था। तो आज इस वीडियो में हम इस इंसिडेंट को डिस्कस करेंगे, साथ-साथ में ये भी देखेंगे क्या इंडिया में Kissing in public एक ऑफेंस है क्या, उसका लीगल क्लैरिफिकेशंस क्या-क्या है and public display of affection मतलब क्या होता है। वैसे दोस्तों, city police commissioner N Shashikumar साहब का कहना यह है, ये इंसिडेंट छह महीने पहले हुआ था एक प्राइवेट फ्लैट में। स्टूडेंट्स में से एक इस वीडियो को लास्ट वीक व्हाट्सएप में लीक किया, तब से ये वीडियो वायरल हो चुका है। जिन्होंने इस वीडियो को बनाया है उनको पुलिस अरेस्ट किया है और क्वेश्चनिंग चल रहा है। कॉलेज अथॉरिटीज स्टूडेंट्स को वार्न किया है और सस्पेंड भी किया है। बात यह है, कॉलेज अथॉरिटीज या फिर पेरेंट्स अभी तक पुलिस के पास कोई कंप्लेंट लॉन्च नहीं किया है। पुलिस ये वेरीफाई कर रहा है क्या स्टूडेंट्स उस वक्त ड्रग्स यूज किए थे या नहीं। इस तरह के सिमिलर इंसिडेंट्स के बारे में आपने खूब सुना होगा हमारे देश में। एक केस तो एक प्राइवेट अपार्टमेंट में हुआ था, पर हमारे देश में स्कूल एंड कॉलेज अथॉरिटीज ऐसे एक्टिविटीज के रिगार्डिंग वार्निंग तक इशू करते हैं, जैसे कि मेल एंड फीमेल स्टूडेंट्स को एक साथ बैठना नहीं है, आपस में हाथ नहीं पकड़ना है, किस करना तो दूर की बात है। अगर कोई ऐसे करते हुए पकड़ा जाएगा उनके अगेंस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन भी लिया जाएगा। 2007 में मुंबई के दो हाई स्कूल अथॉरिटीज ने इसी तरह एक वार्निंग इशू किया था, जैसे कि मेल एंड फीमेल स्टूडेंट्स को आपस में हाथ नहीं पकड़ना है, किस नहीं करना है, टच नहीं करना है, वगैरह वगैरह। स्कूल्स का जस्टिफिकेशन ये था दोस्तों, ऐसे करने से इंडिया का ट्रेडिशनल वैल्यूज जो है वो खराब हो जाता है। अब दोस्तों ये डिस्कस करेंगे पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन या फिर पीडीए इतना बड़ा एक इशू क्यों है इंडिया। वैसे पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन का मतलब क्या होता है? जब एक पर्सन दूसरे से पब्लिकली अपना प्यार दिखाता है, वो वर्बली भी हो सकता है, फिजिकली भी हो सकता है। वैसे देखा जाएगा तो इंडिया एक ऐसा कंट्री है जिनके ग्रेट वैल्यूज है, मॉरल्स है, ट्रेडिशन है। इंडिया एक मॉडर्न कंट्री भी है, पर जब पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन की बात आ जाती है, इंडियंस इतने खुश नहीं रहते हैं इस आइडिया के ऊपर। वैसे इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, धीरे-धीरे हम वेस्टर्न लाइफस्टाइल को अडोप्ट भी कर रहे हैं, पर जब पीडीए की बात आती है, मतलब खुल्लम खुल्ला प्यार की बात आती है, हमें हर जगह प्रोटेस्ट देखने को मिला है। Act of public display of affection society की नजर से एक सेक्सुअली प्रोवोकेटिव बिहेवियर माना जाता है। अब दोस्तों laws related with PDA, under section 294 of the Indian Penal Code, causing annoyance to others through obscene acts is a criminal offence with a punishment of imprisonment up to 3 months or a fine or a both. देखिए लिखा है causing annoyance to others, मतलब आप दूसरों को इरिटेट करोगे, दूसरों को चिढ़ोगे।
थ्रू ऑब्सीन एक्ट्स। अब ये ऑब्सीन एक्ट्स मतलब क्या है ये डिफाइन करना थोड़ा सा मुश्किल है दोस्तों। वैसे सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है इसके बारे में वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अब कोई पब्लिकली किस करने से या फिर एक कपल आपस में पब्लिकली इंटीमेट होने से कोई और इरिटेट हो रहा है तो वो भी एक ऑब्सीन एक्ट हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। वैसे अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग रूल्स लागू है दोस्तों। जैसे कि मुंबई में देखिए, बॉम्बे पुलिस एक्ट 1951 के हिसाब से charges can be filed against a couple under section 110 if they are found being intimate in public places. अगर एक कपल पब्लिक प्लेसेस में इंटीमेट हो रहा है तो उनके अगेंस्ट बॉम्बे पुलिस एक्ट 1951 के अंडर चार्जेस फाइल कर सकता है। कोलकाता का देखिए, अगर एक कपल पब्लिक प्लेस में ऐसा कोई एक्टिविटी में इंडल्ज हो रहा है जिसमें सेक्सुअल कॉनोटेशन इन्वॉल्व है, then they can be sued for committing an offence under the Indecent and Obscenity Act. अब आप समझ गए होंगे दोस्तों activity which involves sexual connotation क्या है। चेन्नई का देखिए, वैसे चेन्नई में जो कपल्स है उनके पास बिल्कुल फ्रीडम नहीं था in comparison with other metropolitan cities, but recent times में ये देखने को मिला है दोस्तों, थोड़ा सा रेगुलेशंस लिबरलाइज हुआ है। दिल्ली का देखिए, दिल्ली में भी रूल्स कुछ अलग नहीं है दोस्तों। पब्लिक प्लेस में ऐसा कोई एक्टिविटी करते हुए कोई कपल अगर पकड़े जाएंगे तो उनके अगेंस्ट भी एक्शन लिया जाएगा। पर देखिए अनफॉर्चुनेटली काफी सारे सिटीज में ऐसा होता है दोस्तों, कुछ पुलिस ऑफिशियल्स जो है उस सिचुएशन का फायदा उठा के उनसे ब्राइब मांगते हैं। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, कुछ पुलिस ऑफिशियल्स ऐसे हैं जो ब्राइब लेते हैं। अब दोस्तों कुछ काउंटर पॉइंट्स है। Section 294 of the Indian Penal Code के बारे में मैंने आपको बताया, उसमें ऑब्सीन एक्ट के बारे में बताया हुआ है। अब ये ऑब्सीन एक्ट के अंदर कौन-कौन से एक्ट्स आता है ये बताना मुश्किल है। Article 19 of the Indian Constitution हमें freedom of speech and expression guarantee करता है। So it could be said that act of kissing is not something which could be brought within the purview of an obscene act. तो देखिए, जब हमारे पास एक फंडामेंटल राइट है freedom of speech and freedom of expression, तो ये जो एक्ट ऑफ किसिंग है ये ऑब्सीन एक्ट के अंडर नहीं आना चाहिए। वैसे कुछ साल पहले Supreme Court right to privacy को as an absolute fundamental right declare किए थे। किस केस में डिक्लेयर किए थे? Puttaswamy versus Union of India में। तो ये जो राइट टू प्राइवेसी वाला फंडामेंटल राइट को भी आप कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आपस में किस करना एक प्राइवेट अफेयर है, उसमें दूसरे कोई इरिटेट होने की क्या बात है, इस तरह भी हम इंटरप्रेट कर सकते हैं। वैसे इंडिया में kissing and hugging in public एक टबू है unfortunately. However same sex physical contact allowed है। अब दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का क्या इंटरवेंशन रहा है, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने यह ऑब्जर्व किया है section 294 of the IPC does not define the term obscene. देखिए आईपीसी में भी डिफाइन नहीं किया हुआ है ऑब्सीन मतलब क्या है। तो ये चैलेंजिंग है ये कहना कि act of kissing and hugging एक क्राइम है या नहीं।
वैसे देखिए दोस्तों, इंडियन जुडिशरी अभी तक Kissing in public को इलीगल डिक्लेयर नहीं किया है। अगर आप अलग-अलग Supreme Court and High Court judgments देखोगे तो आपको ये पता चलेगा कि जुडिशरी हमेशा expression of love, expression of love and compassion and its artistic representation को डिफेंड किया। देखिए दोस्तों, Kissing चाहे वो प्राइवेट में हो या पब्लिक में हो, वो एक ऑब्सीन एक्ट नहीं बोल सकता। Even higher levels of judiciary भी ये बोला है Kissing जो है एक message of protection and security convey करता है। वैसे दोस्तों, अगर कोई पब्लिक में किस करते हैं, it is fine, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, but you should not cross the limits of decency और morality laid by the law. आपको ऐसा कोई एक्टिविटी नहीं दिखाना चाहिए जिससे दूसरे लोगों को प्रॉब्लम हो। अब देखिए, केवल किस करने से दूसरे किसी को प्रॉब्लम हो गया तो वो उनका टेंशन है, वो एक न्यूसेंस नहीं है किसी के लिए। अब रही बात इस इंसिडेंट का, अगर एक प्राइवेट अपार्टमेंट में एक लड़का और एक लड़की आपस में किस किया, वो भी म्यूचुअल कंसेंट से, तो इसमें कोई ऑफेंस नहीं दिखता। अब ऑफेंस इस चीज के है दोस्तों, इसका आपने वीडियो बनाया, अब वीडियो बनाया तभी तो ये लीक हुआ ना। तो देखिए, इधर राइट टू प्राइवेसी वाला आपका जो ऑप्शन है आप खुद ही यूज नहीं कर रहे हो, आप आपका एक इंटीमेट सीन का वीडियो बनाने के लिए किसी को अलाउ कर रहे हो। इसका मतलब क्या है, आप उस चीज को पब्लिसाइज करना चाहते हो। अब दूसरी बात यह है, दोनों यूनिफॉर्म पहने हुए थे। जब आप एक यूनिफॉर्म पहनते हो, आप उस इंस्टीट्यूशन का एक रिप्रेजेंटेटिव बनते हो। आपको ऐसा कोई भी एक्टिविटी नहीं करना चाहिए जिससे वो इंस्टीट्यूशन का रेप्यूटेशन खराब हो जाए। ये केवल Kissing की बात नहीं, आपको ऐसा कोई भी एक्टिविटी नहीं करना चाहिए दूसरे का रिप्रेजेंटेटिव बनकर। ठीक है, आपको अगर आपके मन के हिसाब से कुछ करना है तो खुद से कर लो, ठीक है, आपकी एक्टिविटी से दूसरे किसी को नुकसान नहीं होना चाहिए। अब स्टूडेंट्स के जो माँ बाप है उनके बारे में तो मैं कुछ बोल ही नहीं रहा हूं। अब इंडियन सोसाइटी है, सोसाइटी का एटीट्यूड क्या है यह सब आपको मालूम ही है दोस्तों। तो जो भी है इस बारे में आपका क्या राय है आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.